Mutual fund को चूज करते समय ज्यादातर लोग रिटर्न्स देखते हैं। कुछ एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर्स एडिशनल पैरामीटर्स देख सकते हैं। ये रोलिंग रिटर्न्स, volatility एटसेट्रा हो सकते हैं। लेकिन एक ऐसी चीज है जिस पर कोई ध्यान नहीं देता और वो है किसी फंड के portfolio में number of stocks. अब अगर आप बुकिश नॉलेज के अकॉर्डिंग चलें तो बहुत ज्यादा stocks fund के रिटर्न को इम्पैक्ट कर सकते हैं। इसलिए थ्योरी के हिसाब से ओवर डाइवर्सिफाइड फंड से बचना चाहिए, क्योंकि चांसेस आर ऐसे फंड्स अंडर परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन क्या रियल वर्ल्ड में ऐसा होता है? इस video में हम इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। Hello and welcome to ET Money Hindi. आज हम बात करने जा रहे हैं किसी फंड के portfolio में number of stocks और उसके आउट परफॉर्मेंस के बीच रिलेशन के बारे में। दूसरे शब्दों में, क्या वो फंड्स जिनके portfolio में ज्यादा stocks हैं बाकी फंड्स के कंपैरिजन में बेटर परफॉर्म कर सकते हैं? अब किसी फंड के portfolio में कितने stocks हैं ये देखना बहुत आसान है। आप इसे ET Money app पर देख सकते हैं म्यूचुअल फंड्स की मंथली फैक्ट शीट्स में। हमेशा की तरह इस video में भी हम अपनी कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी डिस्कस करेंगे जो कुछ इनक्रेडिबल इंसाइट्स ऑफर करती है जिसे आप फंड्स पिक करने के लिए यूज कर सकते हैं। So let's start. आइए ब्रीफली डिस्कस करते हैं कि हमने ये एनालिसिस किस तरह किया है। हम यहाँ टेक्निकल डिटेल्स के बारे में बहुत ज़्यादा बताकर आपको बोर नहीं करेंगे। अगर आप मेथोडोलॉजी को डिटेल में जानने में इंटरेस्टेड हैं तो हमने video के डिस्क्रिप्शन में इसे मेंशन कर दिया है। तो हम यहाँ चार क्रिटिकल पॉइंट्स क्विकली शेयर करेंगे। हमने चार फंड कैटेगरीज को एनालाइज किया है, large cap, mid cap, small cap और flexi-cap. इसके बाद हमने portfolio में number of stocks और पिछले छह सालों में इन फंड्स के परफॉर्मेंस को देखा। हमने फंड्स को चार बकेट्स में रखा। First bucket up to 50 stocks वाले फंड का है, फिर ऐसी स्कीम्स जिनमें 51 से 75 के बीच stocks हैं। थर्ड बकेट में 76 से 100 stocks वाले फंड्स हैं। फोर्थ एंड लास्ट बकेट में 100 से ज्यादा stocks वाली स्कीम्स हैं। हमने आपको क्लियर पिक्चर देने के लिए रेलेवेंट बेंचमार्क्स के जरिए फंड्स के रिटर्न को कंपेयर भी किया है। अब बात करते हैं कि हमने अपने एनालिसिस में क्या पाया। सबसे पहले हमने large-cap funds को देखा। अप टू 50 stocks वाले फंड्स ने 50 टू 75 stocks वाले फंड्स के कंपैरिजन में बेटर परफॉर्म किया। जिन स्कीम्स में अप टू 50 stocks थे उनका एवरेज रोलिंग रिटर्न 13.51% था, जबकि 50 से ज्यादा फंड्स वाली स्कीम्स का एवरेज रोलिंग रिटर्न 13.05% था। तो डिफरेंस सिर्फ हाफ अ परसेंट था, जो बहुत बड़ा नहीं है। large-cap कैटेगरी में ऐसी कोई स्कीम नहीं थी जिसमें 75 से ज्यादा stocks हों और इसलिए यहाँ कुछ भी नहीं था। अब इस एनालिसिस से हमें एक बेहद इंटरेस्टिंग बात पता चली। 50 से कम stocks वाले फंड्स ने अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन उन्होंने निफ्टी 50 से भी खराब परफॉर्म किया। इंडेक्स का रिटर्न 14% है।
आइए अब देखते हैं कि क्या बाकी कैटेगरीज भी यही ट्रेंड दिखाएंगी। क्या अप टू 50 stocks वाली स्कीम्स दूसरों को आउट परफॉर्म करती हैं? इसीलिए आगे हमने mid-cap funds को देखा। सरप्राइजिंगली हमें सेम ही रिजल्ट्स मिले। जिन फंड्स में 50 तक stocks थे उन्होंने सबसे अच्छा परफॉर्म किया। उनका 3 ईयर एवरेज रोलिंग रिटर्न 17.39% था। अगले बकेट में 50 टू 75 stocks वाले फंड्स थे, जो ज्यादातर mid-cap funds के केस में है। इस बकेट वाले फंड्स ने 16.69% रिटर्न्स दिए। जिन फंड्स में 75 टू 100 stocks थे वो एवरेज में निफ्टी mid-cap 150 TRI को भी बीट नहीं कर पाए थे और 100 स्टॉक से ज्यादा वाला कोई mid-cap fund नहीं था। ओके, अब तक हमने दो कैटेगरीज को कवर किया है। दोनों ने दिखाया कि जिन फंड्स के portfolio में 50 तक stocks थे उन्होंने आउट परफॉर्म किया। हम इस ट्रेंड को दो और म्यूचुअल फंड कैटेगरीज में चेक करेंगे। आइए अब small-cap funds की पिक्चर देखते हैं। यहाँ भी 50 तक stocks वाले फंड्स ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया। इनका 3 साल का एवरेज रोलिंग रिटर्न 26.14% है। portfolio में जैसे जैसे stocks के नंबर बढ़ते जाते हैं परफॉर्मेंस गिरता जाता है। सिर्फ दो फंड्स ऐसे थे जिनके portfolio में 75 से 100 तक stocks थे। सिर्फ एक फंड निपॉन इंडिया small-cap के portfolio में 100 से ज्यादा stocks थे। लेकिन सभी बकेट्स में फंड्स ने निफ्टी small-cap 250 TRI को कंफर्टेबली बीट किया। अब फाइनल कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं। आइए देखें कि flexi-cap funds का परफॉर्मेंस अक्रॉस बकेट्स कैसा था। यहाँ भी अप टू 50 stocks वाले फंड्स ने बेटर परफॉर्म किया। उन्होंने एवरेज 15.87% का रिटर्न दिया है। हालांकि 50 टू 75 stocks वाले फंड्स ने 14.69% का रिटर्न दिया और इन दोनों बकेट्स ने एवरेज के हिसाब से निफ्टी 500 TRI को आउट परफॉर्म भी किया। large-cap की तरह इस कैटेगरी में 75 से ज्यादा stocks वाले फंड्स नहीं थे। तो ये चार कैटेगरीज थी जिन्हें हमने एनालाइज किया। अगर आप इस एनालिसिस को एक साथ देखें तो एक इंटरेस्टिंग पिक्चर सामने आती है। सबसे पहले अप टू 50 stocks तक वाले फंड्स बेटर परफॉर्म करते हैं। दूसरा, किसी portfolio में stocks के नंबर बढ़ने पर परफॉर्मेंस गिर जाता है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? और इससे भी जरूरी ये है कि क्या आपको माइंडफुली ऐसे फंड्स चुनने चाहिए जिनमें 50 stocks तक हों और उन फंड से बचना चाहिए जिनमें number of stocks 50 से ज्यादा हैं। अब हम बात करेंगे कि आप सिर्फ कुछ सेकंड्स में स्टॉक सिलेक्शन के लिए कैसे इस स्टडी का यूज कर सकते हैं।
सबसे पहले अप टू 50 stocks तक वाले फंड्स का इससे ज़्यादा stocks वाले फंड से बेहतर परफॉर्म करने का पॉसिबल रीजन क्या हो सकता है? हालांकि इसका जवाब फंड स्पेसिफिक होगा और इसका जनरलाइजेशन नहीं किया जा सकता। ऐसी पॉसिबिलिटी है कि एक पॉइंट से ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन परफॉर्मेंस पर असर डाल सकता है। ऐसा इसलिए कि portfolio में जितने ज़्यादा stocks होंगे उनमें से ज़्यादातर के लिए अच्छा परफॉर्म करना उतना ही मुश्किल होगा। तो क्या इसका मतलब ये है कि आपको कॉन्शियसली उन फंड्स को चुनना चाहिए जिनके portfolio में 50 तक stocks हैं? इस स्टडी से ऐसा होने की पॉसिबिलिटी है, लेकिन एग्रीगेट लेवल पर। फंड चुनते समय आप जिन दूसरे पैरामीटर्स पर ध्यान देते हैं उसके अलावा इस पैरामीटर का यूज भी करें। इन्वेस्टर्स के पास निश्चित तौर पर फंड्स चुनने का फ्रेमवर्क होगा। आपको सिर्फ एक पैरामीटर पर कभी भी फंड्स नहीं चुनने चाहिए। इस video को खत्म करने से पहले हम दो चीज़ों को भी पॉइंट आउट करना चाहेंगे। आप देखेंगे कि यहाँ एक्सेप्शंस एंड आउटलायर्स भी हैं। कुछ ऐसे फंड्स भी हैं जिन्होंने हायर number of stocks होते हुए भी अच्छा परफॉर्म किया। निपॉन इंडिया small-cap ऐसा ही एक एग्जाम्पल है। इस साल अक्टूबर तक फंड के पास 190 से ज़्यादा stocks थे, फिर भी ये best performing small cap scheme थी। ऐसे ही कुछ H D F C large and mid cap के साथ भी है, जिसके portfolio में अराउंड 170 stocks हैं। सेकंड, अगर आपका फंड अपने portfolio में number of stocks बढ़ाना शुरू कर देता है तो यू शुड नॉट वरी. जब कोई फंड पॉपुलर हो जाता है और उसका ए यू एम ग्रो करने लगता है, फंड मैनेजर portfolio में stocks बढ़ाने लगते हैं। फंड साइज बढ़ने पर ज़्यादा stocks ऐड करना कॉमन है, हर स्कीम में ऐसा होता है। इन केसेस में आपको अगले दो सालों तक फंड का परफॉर्मेंस देखना होगा। और इसी के साथ हम इस video को कंक्लूड करते हैं। उम्मीद है कि आपको ये एनालिसिस काम आएगा और अगर ऐसा है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जल्द ही एक नई इंसाइटफुल स्टडी के साथ फिर हाजिर होंगे।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.